बॉल्यूड में ऐसे कम ही अबिनेता हैं जिन्होंने अपने दम पर अपना नाम कमाया हो और उन्हीं अबिनेताओं में एक नाम आता है अक्षे कुमार का जिन्होंने अपनी अलग पैचान बनाने के लिए काफी संगर्श किया और फर्ष से लेकर अर्ष तक का सफर तै किया हर एक फिल्म को बेस अबरी से इंतजार करती है उन फिल्मों को अच्छा खासा रेस्पोंस दे कर इनकी महनत को सफल बनाती है तो दोस्तों आप इनके बार में तो सब जानते हैं लेकिन क्या इनकी पतनी के बार में जानते हो कौन है क्या करती है कैसी दिखती है अगर आप इनकी पतनी के बार में जानना चाहते हो तो वीडियो के इंट तक बने रहना और साथ ही दमदार अबनेता के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले हिंदी सिनमा जगत के सूपर स्टार अक्षा खुमार और फर राजीव हरियों भाट्या का जन्म 9 सितमबर 1967 को अमरिसर पंजाब में हुआ जिसके बाद ये दिल्ली चले गए जब ये पांस साल के हुए तो इनका पूरा परिवार मुंबई चला गया इसलिए उन्होंने शुरुवाती पढ़ाई डॉन बोस को स्कूल से की बाद में गुरुनाना खाल सा कॉलेज से ग्रिजूशन की पढ़ाई की अगर बात करें स्ट्रगलिंग करियर की तो इनकी एक्टिंग में कोई दिल्चस भी नहीं थी बलकि उन्हें तो मार्शलार्ट में ज्यादा रूची थी इसलिए इन्होंने अपने पिता से थाइलेंड जाकर मार्शलार्ट सीखने की इच्छा जताई और इनके पिता मान भी गए वो थाइलेंड के 5 साल वहीं रहकर मार्शलार्ट सीखा इस दौरान इन्होंने होटैल में बतार शैफ और वेटर भी काम किया जब इन्होंने मार्शल आर्ट सीख लिया तो वापस मुंबई आ गए और छोटे-छोटे बच्चों को मार्शल आर्ट सिखाने लगे। एक दिन इन्हीं के स्टूइंट के फादर ने ने देखा जो की एक मौडल कोडिनेटर थे। उन्होंने इन्होंने मौडलिंग करने का उफर दे दिया जिसे इन्होंने स्विकार कर लिया इसके बाद इन्होंने अपनी करियर की शुरुआत बतार मौडल कर ली। इस modeling assignment में इन्होंने दो दिन में इतने पैसे कमाये जितने पूरे महीने में नहीं कमा पाते थे। इसलिए इन्होंने अब modeling करने का मन बना लिया। और 18 में ने photographer Jay Shet के साथ बिना पैसे लिए काम किया। ताकि वो इनका अच्छा portfolio बना ले। जिसे लेकर वो बैंगलूरू जाने वाले थे। इनके flight mist हो गई, जिसके कारण ये काफी निराश हो गए। जब ये airport से घर आ रहे थे, तो रास्ते में इनकी मुलाका डिरेक्टर राज सिप्पी से हो गई। जो इनके देखकर इतना प्रभावित हुए कि इनके अपनी फिल्म सौगंद में काम करने का उफर दे दिया, जिसे इनके इसे अच्छे प्रजिशन को देखते हुए निर्माता निर्देशकों की लाइन लगए भाई साब, और फिर तो इनके इनके खिलाडी, दीदार, सैन इनक, मोहरा, मै खिलाडी, तू अनाडी जैसी सुपरेट फिल्मों में काम किया, इन फिल्मों को करने के बाद इन्होंने कई फिल्मों में काम किया और खोद को सबसे सफल अबनेता के रूप में स्थापित कर लिया, वरतमान में अपने आने वाली लक्षमी बॉम्ब की प्लमी और दिल दिवाना तेरे लिए जैसी फिल्मों में काम किया है। अगर बात करें दोनों की लव स्टोरी की तो इन दोनों की पहले मुलाकात फिल्म फियर मैगजीन के फोटो शूट के दोरान हुई जहां अक्षए पहली निजर में ट्विंकल को अपना दिल दे बैठे पर इनोंने इनने एगनोर कर दिया। फिल्म की शूटिंग के आखिर में अक्षए ने प्रपोज कर दिया। ट्विंकल ने भी इनका प्रपोजल सुईकार कर लिया। इसके बाद इन्होंने कुछ समय तक एक दूसरे को डेट किया, डेट करने के बाद एक दिन अक्षे ने ट्विंकल को शादी के लिए प्रपोज कर दिया उन दुनों ये मेला फिल्म की शूटिंग कर रहे थी, तो इन्होंने एक्षे से कहा अगर ये फिल्म फ्लॉप साबित होती है तो वो उनसे शादी कर लेंगी और हिट होती है तो वो शादी को टाल देंगी पर भगवान की ये इच्छा थी कि ये दोनों जल्द शादी कर लें ये फिल्म बॉक्स आफिस पर फ्लॉप हो गई और फिल्म फ्लॉप होने के बाद दोनों साथ जन्वरी 2001 को निजी समारों में शादी के बंधन में बंध गए शादी के बाद ट्विंकल ने अपने अभिने करियर को विराम दे दिया और अपने निजी जी उनमें वेस्त हो गई ये दोनों अपने खुशाल जिन्दगी बिताई रहे थे कि इनकी खुशियों को और बढ़ाने के लिए इनके घर एक प्यारे से बेटे का जन्म हुआ क्लिवर्ट से जुड़ी और विबाते जाननी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए